क्या आप जानते हैं कि उल्लू दुनिया के सबसे दिल्चस्प जीवों में से एक है? उल्लू अपनी अनूठी उपस्थिती बिना किसी आवाज के उड़ने और असाधारन शिकार कौशल के लिए जाने जाते हैं। इस वीडियो में हम उल्लू के बारे में 12 रोचक तत्यों पर चर्चा करेंगे, जो आपको शायद नहीं पता होंगे। आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन पर प्लिक करना ना भूले, ताकि आप हमारे आगे आने वाले वीडियोज को सबसे पहले देख सके। अब चलिए शुरू करते हैं। उल्लू अपने सिर को लगभग पूरी तरह से घुमा सकते हैं। उल्लू ज्यान और ज्यान के प्रतीक के रूप में सदियों से जुड़े हुए है। प्राचीन ग्रीक पौरानिक कथाओं में देवी एथिना को अक्सर अपने कंधे पर उल्लू के साथ चित्रित किया जाता था, जो ज्यान का प्रतीक है। आज भी उल्लू ज्यान के प्रतीक के रूप में देखे जाते हैं और अक्सर शेक्षिकी संस्थानों के लोगो और ब्रेंडिंग में उप्योग किये जाते हैं। उल्लू कई अलग-अलग आकार में होते हैं। क्या आप जानते हैं कि उल्लू कई अलग-अलग आकार में आते हैं। सबसे छोटा उल्लू अलप उल्लू है, जो केवल 5 इंच लंबा और एक और से भी कम वजन का होता है। सबसे बड़ा उल्लू यूरेशियन इगल उल्लू है, जो 28 इंच लंबा और 10 पाउंड तक वजन कर सकता है। अपने अलग-अलग आकारों के बावजूर, सभी उल्लू कई समान विशेश्टाओं को शेयर करते हैं, जिनमें उनके बिना किसी आवाज के उड़ने और असाधारन शिकार कौशल शामिल है। उल्लू के कान बड़े ही तेज होते हैं, उनके कान बड़े ही असाधारन किस्म होते हैं, उल्लूों के कान अलग-अलग आकार के होते हैं और उनके सिर पर अलग-अलग उचाईों पर स्थित होते हैं, यह उन्हें अपने शिकार को केवल ध्वनी से ही खोजने में मदद करत जब एक उल्लू कोई ध्वनी सुनता है, तो वो ध्वनी के समय अंतराल की तुलना करके ध्वनी की स्रोत की दिशा और दूरी निर्धारित कर सकता है. बिल्लियों की तरह ही उल्लू की भी तीन पलके होती हैं. क्या आपने कभी उल्लू की पलके देखी हैं? उल्लू के पास तीन पलके होती हैं. दो बाहरी पलके होती हैं, जो हम सभी के पास होती हैं. लेकिन तीसरी पलक एक पारदर्शी मेंब्रेन होती हैं, जिसे निक्टिटेटिंग मेंब्रेन कहा जाता है. यह मेंब्रेन आख को धूल और अन्य कणों से बचाती हैं, और इसे बि में 200 से अधिक उल्लू प्रजातिया है और वे विभिन प्रकार के हैबिटाट्स में रहती है जिन में जंगल, रेगिस्तान, टुंडरा और घास के मैदान शामिल है प्रत्येक प्रजाति अपने विशिष्ट वातावरण के अनुकूल हो गई है और शिकारी बनने के लिए विक्सित हुई है उल्लू रोडेंट पॉप्यूलेशन्स को नियंत्रित करने में महत्वपोर्ण होते है उल्लू कई पारिस्थितिक तंत्रों में महत्वपोर्ण शिकारी होते है और वे रोड्स की आबादी को नियंत्रित करने में महत्वपोर्ण भूमिका निभाते है कई उल्लू प्रजातिया रोड्स को खाती हैं जिनमें चूहे, गिलहरी और वोल्स शामिल है रोड्स की आबादी को नियंत्रित करके उल्लू फसलों और अन्य वनस्पती को नुकसान से बचाते हैं और वे रोड्स द्वारा फैले जाने वाली बीमारीों के प्रसार को भी कम करते हैं उल्लू लंबे समय तक जीवित रह सकते हैं उल्लू अपने लंबे जीवंकाल के लिए जाने जाते हैं कुछ प्रजातियों के उल्लू, जैसे की ग्रेट हॉंट उल्लू, जंगलों में 30 साल तक जीवित रह सकते हैं, जबकि अन्य, जैसे की बान उल्लू, 20 साल तक जीवित रह सकते हैं, उल्लू कैद में भी लंबे समय तक जीवित रह सकते हैं, कुछ तो 50 साल तक जीवित रह सकते उल्लू अकेले रहने वाले जीव हैं उल्लू को कई संस्कृतियों और परंप्राओं में देखा गया है कुछ मूल अमेरिकी संस्कृतियों में उल्लू को ज्यान के प्रतीक के रूप में देखा गया है हिंदू पौरानिक कथाओं में डेवी लक्षमी को अक्सर अपने कंधे पर उल्लू के साथ चित्रित किया जाता है, जो धन और समरिध्धी का प्रतीक है जापानी संस्कृति में उल्लू को एक श्चुप पक्षी के रूप में देखा जाता है और अक्सर कला और डिजाइन में उप्योग किया जाता है तो ये हैं उल्लू ओ के बारे में कुछ दिल्चस्प तत्य अंत में हम आशा करते हैं कि आपको इन दिल्चस्प तत्यों के बारे में जानने में मज़ा आया है अगर आपके पास कोई सवाल या टिपणी है तो कृपिया हमें कमेंट्स में बताएं उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा कृपिया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें ऐसे ही और भी ज्यादा रोचक तत्यों के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factober.com को विजीट करें